साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं Right Info Club का वीडियो। मैं हूं आपका साथी Pradeep Maurya और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hospital management के बारे में। आप में से कुछ स्टूडेंट्स का कमेंट आया था सर hospital management क्या होता है, इस पर एक वीडियो बनाइए, उसके बारे में पूरी जानकारी दीजिए। तो आज के वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला जो कि hospital management course के बारे में जानना चाहते हैं कि कौन कर सकता है ये कोर्स, क्या होता है, इसमें eligibility क्राइटेरिया, फीस और इस कोर्स को करने के बाद आपकी जॉब प्रोफाइल्स क्या हो सकती है, कौन कौन से सेक्टर्स में आप वर्क कर सकते हैं, सैलरी क्या होगी, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम आपको बताएंगे। बस आप वीडियो के एंड तक बने रहिए। साथियों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं hospital management के बारे में। इसमें आपको क्या करना होता है, मतलब आपकी जब जॉब लग जाती है then आप क्या करते हैं। तो देखिए, आपकी जो मेनली जो जॉब है ये आपकी हॉस्पिटल में लगती है। इसके अलावा और भी सेक्टर्स हैं जहाँ पर आपको जॉब मिल सकता है, बट मेन होता है हॉस्पिटल। ठीक है, वहाँ पर आपको क्या करना होता है, आपको मैनेजमेंट स्टाफ में वर्क करना होता है। देखिए, किसी भी हॉस्पिटल का या फिर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का एक होता है मैनेजमेंट का स्टाफ, जो हॉस्पिटल या फिर उस ऑर्गेनाइजेशन का जितना मैनेजमेंट का काम होता है वो देखता है। उस मैनेजमेंट स्टाफ में कई सारी जॉब प्रोफाइल्स होती हैं जिन पर आपको वर्क करना होता है। डिपेंड करेगा कि आपको किस जॉब प्रोफाइल पर वर्क करना है। साथ ही अगर हम बात करें कि आपको क्या करना होता है hospital management course करने के बाद, then आपको हॉस्पिटल से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं, हॉस्पिटल का जितना भी अरेंजमेंट होता है वो आपको देखना होता है। मतलब कि हॉस्पिटल की जो व्यवस्थाएं होती हैं उनको देख रेख आपको करना होता है, उनकी निगरानी करनी होती है, क्योंकि आप होते हैं मैनेजमेंट स्टाफ का एक हिस्सा, एक पार्ट आप होते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपको क्या करना होता है, कोई भी हॉस्पिटल है, मतलब कोई भी अस्पताल है, तो उसके जितने भी रिसोर्सेज हैं, मतलब कि जो संसाधन हैं, ठीक है, उनका अच्छे तरीके से यूज हो पाए उसके लिए आपको काम करना होता है। मेडिकल इक्विपमेंट्स का arrangement and updated technology hospital में लाना, ये भी काम होता है किसका, मैनेजमेंट स्टाफ का। ठीक है, जब आप इस स्टाफ में ज्वाइन करेंगे, मतलब कि आप जॉब प्रोफाइल पर वर्क करेंगे, तो आपकी जिम्मेदारी ये भी होगी कि समय के साथ जो मेडिकल इक्विपमेंट्स हैं उनको अपडेट करना, जो नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है उसको अपने हॉस्पिटल में लाना, जिससे मरीजों को यानी कि जो पेशेंट्स हैं उनका इलाज करने में आसानी रहे, चीज़ें अच्छे तरीके से हो सके। I hope आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, अच्छे अच्छे डॉक्टर्स जो स्किल्ड डॉक्टर्स हैं, मतलब कि जो कुशल डॉक्टर्स हैं अपनी फील्ड में, उनको हॉस्पिटल से कनेक्ट करना, मतलब कि जोड़ना। देखिए, जब आपके हॉस्पिटल में अच्छे अच्छे डॉक्टर्स होंगे जिनको नॉलेज होगा, एक्सपीरियंस होगा, वो अच्छे तरीके से मरीजों का इलाज करेंगे। जब अच्छे तरीके से मरीजों का इलाज करेंगे तो ऐसे में आपके यहाँ पेशेंट काफ़ी ज़्यादा आएंगे, क्योंकि उन्हें क्या मिल रहा है, उनको स्किल्ड डॉक्टर्स मिल रहे हैं, उन मरीजों को स्किल्ड डॉक्टर्स से इलाज कराने का मौका मिल रहा है। ठीक है, तो इसके लिए क्या करना होगा, अच्छे अच्छे डॉक्टर्स यानी कि जो स्किल्ड डॉक्टर्स होते हैं उनको अपने हॉस्पिटल से जोड़ना, उनको कनेक्ट करना। तो ये भी जिम्मेदारी होती किसकी, मैनेजमेंट स्टाफ की। ये भी आपको काम करना होगा जब आप इस स्टाफ को ज्वाइन करेंगे।
इसके अलावा क्या होता है, फाइनेंशियल अरेंजमेंट ऑफ हॉस्पिटल, मतलब कि जिस हॉस्पिटल में आप वर्क करेंगे उसकी आर्थिक व्यवस्था, मतलब कि उस हॉस्पिटल का जो फाइनेंशियल अरेंजमेंट होता है, पैसों से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं उनका अरेंजमेंट करना, सभी चीज़ें अच्छे तरीके से करना। तो ये भी काम किसका होता है, ये भी होता है मैनेजमेंट स्टाफ का। जब आप उसका हिस्सा बनेंगे तब आपको भी काम करना होगा। साथियों, मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है किसी भी चीज़ के लिए, चाहे फैमिली के लिए हो, चाहे किसी हॉस्पिटल के लिए, किसी भी इंस्टीट्यूट के लिए, या फिर ऑर्गेनाइजेशन के लिए, कंट्री के लिए, या फिर किसी कंपनी के लिए, किसी भी फर्म के लिए। वहाँ पर मैनेजमेंट अगर सही होगा तो सभी चीज़ें अच्छे तरीके से चलेंगी। अगर मैनेजमेंट गड़बड़ होगा, चीज़ें अच्छे तरीके से नहीं होंगी, तो निश्चित है कि वो चीज़ अच्छे तरीके से काम नहीं करेगी, अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाएगी। इसलिए किसी भी हॉस्पिटल के लिए, कोई भी हॉस्पिटल अच्छे तरीके से चले, वो ग्रो करे, उसके लिए ज़रूरी है कि उसका मैनेजमेंट स्टाफ अच्छा हो। मैनेजमेंट स्टाफ में या फिर हम कह सकते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के स्टाफ में अच्छे अच्छे लोग होंगे, स्किल्ड होंगे, एक्सपीरियंस्ड होगा, उनको नॉलेज होगा। जब वे अच्छे तरीके से काम करेंगे तो डेफिनेटली हॉस्पिटल ग्रो करेगा, वो अच्छे तरीके से प्रदर्शन करेगा। तो इसलिए ज़रूरी है साथियों कि अगर आप इसका हिस्सा बनना चाहते हैं, मैनेजमेंट की फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं, hospital management की फील्ड में, तो अच्छे तरीके से चीज़ें करें, अच्छे तरीके से चीज़ों को सीखें और ईमानदारी से काम करें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हुए काम करें। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कोर्सेज के बारे में। देखिए साथियों, यहाँ पर कई प्रकार के कोर्सेज अवेलेबल हैं। डिग्री कोर्सेज अवेलेबल हैं, डिग्री में यूजी कोर्सेज यानी कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज जो हैं वो भी अवेलेबल हैं, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज भी हैं और डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्सेज भी हैं। इनके बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, बस आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। साथियों, अगर हम बात करें यूजी कोर्स की तो यहाँ पर कोर्स होता है बैचलर ऑफ hospital management यानी कि bhm, या फिर आपको इस प्रकार का कोर्स देखने को मिल सकता है बैचलर ऑफ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, तो ये जो कोर्स होता है ये तीन साल का होता है, फुल टाइम आप इसे कर सकते हैं। इसकी फीस आठ हज़ार से पाँच लाख रुपए तक हो सकती है, डिपेंड करेगा इंस्टीट्यूट पर कि आप किस इंस्टीट्यूट से या फिर किस यूनिवर्सिटी से ये कोर्स करने जा रहे हैं। अलग अलग कॉलेजेस में ये इसकी जो फीस है अलग अलग हो सकती है। ठीक है, तो आठ हज़ार से पाँच लाख रुपए के बीच में इसकी फ़ीस हो सकती है। क्या eligibility क्राइटेरिया है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप टेन प्लस टू या फिर इक्विवेलेंट एग्जाम पास हों फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ या फिर फिफ्टी फाइव परसेंट। ठीक है, डिपेंड करेगा इंस्टीट्यूट पर। पचास से पचपन परसेंट अगर आपके मार्क्स हैं तो आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, आप कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से अगर आपने ट्वेल्थ किया तो आप इसे कर सकते हैं। साथियों, अगर हम बात करें पीजी कोर्स की तो यहाँ पर कोर्स होता है मास्टर ऑफ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि एम एच ए या फिर मास्टर ऑफ hospital management, इस तरीके का कोर्स भी आपको देखने को मिल सकता है। इसके अलावा एम बी ए आप कर सकते हैं hospital management में या फिर हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में। एम एस सी भी आप कर सकते हैं हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में। ठीक है, तो इस प्रकार के कोर्सेज होते हैं जो कि आप इस फील्ड में कर सकते हैं। ड्यूरेशन होती है दो साल यानी कि टू इयर्स। इस कोर्स की फीस हो सकती है एक लाख से सात लाख रुपए तक पूरे कोर्स की फीस है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा।
ज़रूरी है कि आपने ग्रेजुएशन पचपन परसेंट मार्क्स के साथ किया हो, आप इस कोर्स को कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से आपने किया है आप कर सकते हैं कोर्स। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना ज़रूरी है साथियों, अगर आप एम एस सी करना चाहते हैं हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपने बी एस सी किया हो या फिर आपने साइंस स्ट्रीम में ग्रेजुएशन किया हो, तभी आप कर सकते हैं। तो आप जो कोर्स करेंगे जिस प्रकार का, उस हिसाब से आपका जो eligibility क्राइटेरिया है वो आपको ध्यान रखना ज़रूरी होगा। अलग अलग कॉलेजेज भी अपना eligibility क्राइटेरिया रखते हैं, उनको आपको ध्यान में रखते हुए एडमिशन लेना होगा। साथियों अगर हम बात करें डिप्लोमा कोर्सेज़ की तो इसमें डिप्लोमा भी होता है। डिप्लोमा इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन इस तरीके का कोर्स होता है। ड्यूरेशन होती है वन ईयर यानी कि एक साल की। इसकी फीस हो सकती है सत्तर हज़ार से एक लाख रुपए तक और इसके लिए ज़रूरी है कि आप टेन प्लस टू पास हों, आप इस कोर्स को कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों आप कर सकते हैं P G D in hospital management या फिर पीजीडी इन एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, P G D in hospital and health management, इस तरीके का कोर्स भी आपको देखने को मिल सकता है। इसकी ड्यूरेशन होती है दो साल यानी कि टू ईयर्स और इसकी जो फीस है सात लाख रुपए तक हो सकती है। ज़रूरी है कि आपने ग्रेजुएशन पचपन परसेंट मार्क्स के साथ किया हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। अगर आप करना चाहते हैं हायर एजुकेशन तो आप कर सकते हैं P H D in hospital administration. Duration होती है थ्री इयर्स यानी कि तीन साल। फीस हो सकती है दो हज़ार से तीन लाख रुपए तक और इसके लिए ज़रूरी है कि आपने मास्टर डिग्री की हो तभी आप इसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। तो साथ ही यहाँ पर हमने आपको अलग अलग कोर्सेज बताए, यू जी, पी जी और डिप्लोमा कोर्सेज, पी एच डी, इन सभी के बारे में आपको बताया। अब सवाल आपके मन में ये आ रहा होगा कि हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए, बैचलर डिग्री कोर्स या फिर डिप्लोमा कोर्स या फिर मास्टर डिग्री या फिर कोई हमें और सा कोर्स करना चाहिए, सर्टिफिकेट करना चाहिए। तो देखिए साथियों, अगर आप मुझसे पूछें कौन सा कोर्स करना चाहिए, अगर आप एक ट्वेल्थ पास स्टूडेंट हैं तो तो आपको करना चाहिए बैचलर डिग्री कोर्स या फिर आप कर सकते हैं इंटीग्रेटेड कोर्स। इंटीग्रेटेड में क्या होता है, उसमें आपका बैचलर डिग्री भी होता है, साथ में ही आपका मास्टर डिग्री भी होता है, ठीक है। तो अगर आप चाहो इंटीग्रेटेड कोर्स कर सकते हो या फिर ट्वेल्थ के बाद आप बैचलर डिग्री कर सकते हो, उसके बाद आप कर सकते हो मास्टर डिग्री कोर्स इस फील्ड में, मतलब कि hospital management या फिर एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में। इसमें फ़ायदा ये होता है, अगर आप ट्वेल्थ के बाद करते हैं बैचलर डिग्री कोर्स तो आप इस फील्ड में करियर बना सकते हैं। किसमें? hospital management की फील्ड में करियर बना सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में करियर बना सकते हैं। इसके अलावा जो अदर एग्जाम्स होते हैं या फिर जहां पर बैचलर डिग्री की ज़रूरत होती है वहां पर भी आप इस डिग्री का यूज़ कर सकते हैं और दूसरी फील्ड में भी करियर बना सकते हैं। मतलब कि करियर ऑप्शंस आपको कई सारे मिल जाते हैं। अब आपको देखना होगा कि हमें किस फील्ड में जाना है। आपने जिस फील्ड में कोर्स किया है, ठीक है, अगर आप उस फील्ड में जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली जाइए, अच्छे तरीके से मेहनत कीजिए। जब आप मेहनत करेंगे, चीज़ें सीखेंगे तो डेफिनेटली आप अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, ठीक है। अगर आपका मन, आप समझिए, देखिए अब अगर आपने स्टार्टिंग में कोर्स किया फर्स्ट ईयर में आप गए, सेकेंड ईयर में गए, उसके बाद आपका मन बदलने लगा कि मैं ये नहीं कुछ और करूँगा, मुझे उस फील्ड में जाना है ना। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, बैचलर डिग्री है, तो वहाँ पर आप इस डिग्री का यूज कर सकते हैं। किसका, बैचलर ऑफ hospital management वाली जो डिग्री है उसका यूज करके आप उस फील्ड में भी जा सकते हैं, जैसे कि यू पी एस सी या फिर एस एस सी, रेलवे, बैंक या फिर जो अदर एग्जाम्स होते हैं उन फील्ड में जाना है तब भी आप जा सकते हो, ठीक है। और इस फील्ड में वर्क करना है तब भी आप कर सकते हो अगर आप बैचलर डिग्री कोर्स करते हो तो। उसके बाद आप मास्टर डिग्री कर सकते हो या फिर आप एम बी ए इन कर सकते हो hospital management, ठीक है। उसके बाद भी आप इस फील्ड में वर्क कर सकते हो। और भी हायर एजुकेशन वाले कोर्सेज आप कर सकते हो, डिपेंड करेगा आप पर कि आप क्या करना चाहते हैं। I hope आप इन चीज़ों को समझ गए होंगे, कोर्स ड्यूरेशन और फीस स्ट्रक्चर के बारे में। साथियों, अगर आपने M B B S course किया हुआ है और उसके बाद आप इस फील्ड में वर्क करना चाहते हैं, किस फील्ड में, hospital management या फिर हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में, तो आप क्या कर सकते हैं, एम बी बी एस के बाद आप कर सकते हैं एम फिल या फिर M D in hospital management, then आप इस फील्ड में वर्क कर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल यह आ रहा होगा कि जॉब प्रोफाइल क्या होती है, मतलब कि अगर हम कोर्स कर लेते हैं तो उसके बाद हमें कौन कौन सी जो जॉब्स होंगी जिन पर हमें वर्क करने को मिलेगा। तो इस कोर्स को करने के बाद आप इन सभी जॉब प्रोफाइल्स पर वर्क कर सकते हैं। कौन कौन सी, मेडिकल अफेयर्स मैनेजर की पोस्ट पर, क्लिनिकल प्रोजेक्ट मैनेजर की पोस्ट पर, चीफ नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट पर, इसके अलावा साथियों हेल्थ केयर फाइनेंस मैनेजर की पोस्ट पर आप वर्क कर सकते हैं। हेल्थ डायरेक्टर भी आप बन सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर का पोस्ट भी आपको मिल सकता है। इसके अलावा साथियों आपको हॉस्पिटल सी एफ ओ का भी पोस्ट मिल सकता है। सी एफ ओ का फुल फॉर्म होता है चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। इसके अलावा साथियों आपको मिल सकता है हॉस्पिटल सी ई ओ का पोस्ट, ठीक है। तो जब आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा, चीज़ें आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आने लगेंगी, नॉलेज काफ़ी हो जाएगा, एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो आपको हॉस्पिटल सी ई ओ का भी पोस्ट मिल सकता है। तो ये जो प्रोफाइल्स हैं जिनमें आप वर्क कर सकते हैं इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद। किस कोर्स को, बैचलर डिग्री या फिर master degree in hospital management या फिर हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन। I hope आप इन चीज़ों को समझ गए होंगे। तो यहाँ पर कई सारे कोर्सेज हैं, अब आपको देखना है कि हमें कौन सा कोर्स करना है। हमने कई सारी चीज़ें आपको बताई हैं कि कौन सा कोर्स करना चाहिए जिसमें आपको करियर ऑप्शंस ज़्यादा मिल सकें। अब आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि हमें किस इंस्टीट्यूट से करना है, उसमें क्या फ़ीस है। अगर हम इतनी फ़ीस पे पर कर पाएंगे तो हमें यहाँ से करना चाहिए, अगर हम इतनी पे कर पाएंगे तो हमें करना चाहिए, है ना। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए कहाँ से आप करना चाहते हैं और जिस इंस्टीट्यूट से आप करना चाहते हैं वो मान्यता प्राप्त है या फिर नहीं, कैसा क्या कॉलेज है, मतलब उस कॉलेज के बारे में भी आपको अच्छे तरीके से जानकारी ले लेनी है, फिर आपको एडमिशन लेना है। सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि टॉप कॉलेजेस कौन कौन से हैं, तो कुछ टॉप कॉलेजेस की लिस्ट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। साथियों अगर हम बात करें एम्प्लॉयमेंट एरियाज़ की, यानी कि अगर आप कोर्स कर लेते हैं hospital management या फिर एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में, तो उसके बाद आपको कौन कौन से सेक्टर्स में जॉब मिल सकता है। तो इस कोर्स को करने के बाद आपको सरकारी और प्राइवेट बोथ हॉस्पिटल्स में जॉब मिल सकता है, यानी कि जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, उनमें आपको जॉब मिल सकता है। प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल्स में भी आपको जॉब मिल सकता है। इसके अलावा साथियों आपको नर्सिंग होम्स में जॉब मिल सकता है।
हेल्थ इंश्योरेंस जो कंपनीज होती हैं इनमें आपको जॉब मिल सकता है। इंटरनेशनल एंड नेशनल जो हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं इनमें आपको जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। इसके अलावा साथियों आपको मेडिकल इंस्टीट्यूट्स में जॉब मिल सकता है। पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट्स जो होते हैं उनमें आपको जॉब मिल सकता है। फार्मास्यूटिकल जो कंपनीज हैं या फिर हॉस्पिटल सप्लाई संबंधी जो फर्म्स होती हैं, मतलब कि जो कंपनी होती है, इनमें आपको जॉब मिल सकता है। इसके अलावा आपको एन जी ओज़ में भी जॉब मिल सकता है। मतलब कि बहुत सारे सेक्टर्स हैं, बहुत सारी जो फील्ड्स हैं उनमें आपको जॉब मिल सकता है अगर आप hospital management या फिर एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स करते हैं, चीज़ें आप सीखते हैं तो ठीक है। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की कमी बिल्कुल भी नहीं है, कई सारे सेक्टर्स हैं जिनमें आप वर्क कर सकते हैं। अब आपको ये करना है कि अच्छे तरीके से कोर्स करना है, चीज़ें आपको सीखनी है, स्किल्स पर आपको फोकस करना है। साथियों अगर हम बात करें सैलरी की तो एज आप फ्रेशर यानी कि जैसा ही कोर्स आप कंप्लीट करते हैं उसके तुरंत बाद आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी है वो पंद्रह से बीस हज़ार रुपये हो सकती है पर मंथ की। डिपेंड करेगा आपके इंस्टीट्यूट पर कि आपने कहाँ से किया हुआ है और आपको किस हॉस्पिटल में जॉब मिला है और किस जॉब प्रोफाइल पर जॉब मिला है और आपने कौन सा कोर्स किया है। आपने bhm किया है या फिर आपने मास्टर डिग्री कोर्स किया है या फिर आपने M B A in hospital management किया है, ठीक है। तो कई सारे फैक्टर्स हैं जिन पर सैलरी डिपेंड करती है। तो एक आइडिया आप ले सकते हैं कि स्टार्टिंग सैलरी आपकी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये इस तरीके की हो सकती है और जब आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा उस फील्ड में तो आपकी सैलरी बढ़ सकती है। अगर हम बात करें कि एवरेज सैलरी की, तो अगर आप एक ग्रेजुएट हैं इस फील्ड में hospital management या, या फिर हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन की फील्ड में आपने bhm course किया है तो आपकी जो एवरेज सैलरी है ये छः लाख रुपए पर एनम यानी कि पर ईयर की हो सकती है। ये एक एवरेज सैलरी है। वैसे अलग अलग जॉब प्रोफाइल्स पर, अलग अलग इंस्टीट्यूट्स में, अलग अलग हॉस्पिटल्स में अलग अलग होती है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। मतलब कहने का ये है स्टार्टिंग में आपकी सैलरी कम रहेगी, लेकिन जब आप चीज़ें सीखते जाएंगे, एक्सपीरियंस आपको होता जाएगा, अच्छे हॉस्पिटल्स ज्वाइन करेंगे, अच्छी जॉब प्रोफाइल पर वर्क करेंगे, then आपको डेफिनेटली अच्छी सैलरी मिलेगी। I hope ये चीज़ें आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आई होंगी। ये वीडियो जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कीजिए जिससे आपको वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको वीडियोस का जो अपडेट है वो मिलता रहता है। तो ज्वाइन कीजिए Telegram चैनल, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। एंड वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन है या फिर सजेशन है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप मेंशन कीजिए, हम आपको रिप्लाई कर देंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आप मेहनत करते रहिए, चीज़ें सीखते रहिए।